दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए बिहार ssc में प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्न को लेकर के आया है और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। देखिए दोस्तों क्या है प्रश्न, दो वर्षों में साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर तिरसठ रुपया है, तो मूलधन क्या होगा यदि दर दस परसेंट प्रति वर्ष हो। चलिए देखिए दोस्तों, ये बिहार ssc में पूछे गए प्रश्न को सिर्फ मैं आज बताऊंगा। चलिए अब यहां पूछ रहा है मूलधन क्या है और अंतर दिया है तिरसठ रुपया, दर है हमारा दस परसेंट। तो देखिए दोस्तों एक फॉर्मूला है, अंतर बराबर मूलधन गुने दर बटा सौ गुने दर बटा सौ, ये आपका फॉर्मूला है। अब अंतर कितना है, तो अंतर हमारा तिरसठ रुपया है, यहाँ तिरसठ रुपया लिख दीजिए, बराबर मूलधन हमको निकालने के लिए बोल रहा है तो यहाँ एक्स मान लीजिए गुने दर हमारा दस परसेंट है तो दस बटा सौ, फिर है दर बटा सौ तो दस बटा सौ यहाँ कर दीजिए। अब काट दीजिए ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो, तो हमारा क्या आया दोस्तों, ये तिरछा गुना हो जाता है, ऐसे तिरछा गुना हो जाता है, तो हमारा x बराबर क्या आएगा, एक सौ को तिरसठ से गुना कर दीजिए तो तिरसठ सौ आएगा दोस्तों। यही हमारा आंसर हो गया। तो मूलधन क्या हुआ, तो छह हजार तीन सौ हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए दूसरे प्रश्न को दोस्तों, सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, बोल रहा है तीन वस्तु के खरीद पर दो वस्तु मुफ्त है तो छूट का प्रतिशत क्या होगा। देखिए तीन वस्तु प्लस दो वस्तु कितना हो गया, पांच वस्तु, और पांच वस्तु में उसको छूट कितना मिल रहा है, तो दो वस्तु मिल रहा है, तो पांच वस्तु में छूट दो वस्तु, ठीक है। तो बोल रहा है तो प्रतिशत क्या होगा, तो प्रतिशत में जब भी पूछे तो सौ परसेंट में होगा, तो सौ परसेंट में तो दो बटा ये पांच हो जाएगा गुने सौ कर दीजिए, तो पांच से काटिए तो ये कट जाएगा आपका बीस बार में, बीस पचे सौ, तो बीस दूनी ये चालीस परसेंट हो गया दोस्तों। इसका सही आंसर क्या होगा, तो चालीस परसेंट होगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए तीसरे प्रश्न को दोस्तों, तीसरा प्रश्न है आपका, एक शहर की जनसंख्या एक लाख है और प्रतिवर्ष 10 परसेंट की दर से वृद्धि होती है, तो दो वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी? ये सारे के सारे बिहार ssc में प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्न दोस्तों। एक लाख है जनसंख्या, कितना है? तो एक लाख। अब देखिए एक लाख है और प्रतिवर्ष दस परसेंट की वृद्धि हो रही है और कितना, दो वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी सो पूछ रहा है। तो दस परसेंट यानी एक सौ दस हो जाएगा, बढ़ करके कितना होगा एक सौ दस होगा, बटा हुआ सौ हो जाएगा। जब भी परसेंटेज की बात होता है तो सौ में सौ परसेंट में बात होती है, तो दस परसेंट बढ़ा यानी एक सौ दस हो गया, एक सौ दस बटा सौ गुने एक सौ दस बटा सौ हो जाएगा। अब काट दीजिए ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ठीक है। अब क्या कटेगा देखिए ये दो जीरो और यहाँ से दो जीरो। अब गुना कर दीजिए ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस और एक सौ इक्कीस को इक्कीस से गुना करेंगे, एक हजार से गुना करेंगे तो हमारा आ जाएगा एक सौ इक्कीस और यहाँ तीन जीरो है तो तीन जीरो डाल दीजिए यहाँ पर, ये आपका आंसर आ गया और एक लाख इक्कीस हजार हो जाएगा दोस्तों। तो दो वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी तो एक लाख इक्कीस हजार हो जाएगी। तो सही आंसर क्या आया तो डी नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अगर दोस्तों अगर आप लोग पीडीएफ से रिवाइज करना चाहते होंगे तो इस पीडीएफ को मैं डाल दूंगा टेलीग्राम में और आप लोग वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा इस पीडीएफ को। चलिए आगे देखते हैं चौथे नंबर प्रश्न को दोस्तों। अब देखिए चौथा नंबर प्रश्न दोस्तों, चौथा नंबर प्रश्न है, ए एक कार्य का एक बटा पांच भाग चार दिन में कर सकता है और बी उसी कार्य का एक बटा सात भाग पांच दिन में कर सकता है। यदि वे एक साथ काम करें तो एक सौ इक्कीस रुपया मिलता है, तो ए का हिस्सा क्या है? ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ए और बी है, ठीक है, ए कार्य करता है एक बटा पांच भाग चार दिन में। अब यहाँ ए लिखिए और लिखिए एक बटा पांच भाग बराबर चार दिन। उसके बाद बी करता है, देखिए ध्यान दीजिएगा, एक बटा सात भाग पांच दिन में, एक बटा सात भाग पांच दिन में। अब ये एक से काटेंगे तो ये चार ही रहेगा और यहां भी एक से काटेंगे तो पांच ही रहेंगे, तो ये तिरछा गुना हो जाएगा। तो ये आ जाएगा पांच चौके बीस और ये आ जाएगा सात पचे पैंतीस। अब इन दोनों का LCM ले लीजिए, LCM ले लेंगे तो हमारा आ जाएगा एक सौ चालीस आ जाएगा दोस्तों। उसके बाद बीस से अगर एक सौ चालीस में डिवाइड करेंगे तो कितना जाएगा, सात बार में जाएगा, और फिर पैंतीस से एक सौ चालीस में डिवाइड करेंगे तो चार बार में जाएगा। अब बोल रहा है यदि वे एक साथ काम करें तो एक सौ इक्कीस रुपया मिलता है, तो ए का हिस्सा कितना है?
अब बोल रहा है दोस्तों दोनों एक साथ काम करें, अब इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, सात चार ग्यारह, ठीक है। और बोल रहा है कि एक साथ काम करे तो एक सौ इक्कीस रुपया मिलता है, तो एक का हिस्सा कितना है, तो एक को एक कितना मिलता है, सात मिलता है, ग्यारह में सात, तो ग्यारह में जब सात मिलता है, चलिए थोड़ा लंबा करते हैं, ग्यारह में सात मिलता है तो एक सौ इक्कीस रुपया में कितना मिलेगा, तो एक सौ इक्कीस में, एक सौ इक्कीस में तो सात बट्टा ग्यारह हो जाएगा गुने एक सौ इक्कीस हो जाएगा। अब काटिए, ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह ग्यारह है एक सौ इक्कीस, अब गुना कर दीजिए ग्यारह सते सतहत्तर, यानी सतहत्तर रुपया मिलेगा। कितना मिलेगा दोस्तों, तो सतहत्तर रुपया, यही आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए पांचों नंबर प्रश्न, पांचों नंबर प्रश्न है, पांच संतरे को तीन रुपया में खरीदा और पांच रुपया में पांच बेचता है, तो पचास का लाभ के लिए कितना संतरा बेचना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, पांच संतरे को तीन रुपये में खरीदा और पांच रुपया में पांच बेचता है, तो जो बेचता है उसको हम घटा देंगे खरीदे हुए को, तो पांच में पांच संतरा माइनस पांच में तीन संतरा। अब इसका जब हम LCM लेंगे तो हमारा आ जाएगा पांच, पांच और पांच का LCM. अब यहाँ इससे भागा देंगे नीचे वाले को, भिन्न का जोड़ आप लोग जानते होंगे, एक आएगा और ऊपर वाले से गुना करेंगे तो पांच आ जाएगा। फिर पांच से पांच में भागा देंगे इस पांच से इस पांच में, तो हमारा आ जाएगा एक, और ऊपर वाले से गुना करेंगे तो तीन आएगा। तो हमारा कितना हो गया, तो दो बटा पांच दोस्तों, ठीक है। तो पांच में पांच बेचता है और पांच संतरे तीन रुपये में खरीदा था। अब जो है तो बोल रहा है पचास का लाभ के लिए कितना संतरा बेचना चाहिए, तो पचास का लाभ के लिए दो बटा पांच। अब इसको उलट देंगे, क्या करेंगे, उलट देंगे। अब उलट देंगे तो कितना हो जाएगा, ये पचास, ये तिरछा गुना हो जाता है तो गुने पांच बटा दो हो जाएगा। अब इसको काटिए, दो से काटिएगा तो पच्चीस आ जाएगा और पच्चीस को पांच से गुना कीजिएगा तो एक सौ पच्चीस आ जाएगा दोस्तों। तो पचास का लाभ लेने के लिए कितना संतरा बेचना चाहिए, तो एक सौ पच्चीस संतरा बेचना चाहिए। यही आपका आंसर आ गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या आया, तो एक सौ पच्चीस आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, छठा नंबर प्रश्न है आपका, देखिए बोल रहा है नल P किसी टंकी को छह घंटे में भर सकता है और Q नल भरी हुई टंकी को 10 घंटे में खाली कर सकता है। यदि P और Q दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने घंटे में भर जाएगी? थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, चलिए कोई बात नहीं। देखिए P जो है छह घंटे में भर सकता है, Q भरी हुई टंकी को 10 घंटे में खाली कर सकता है, खाली कर सकता है। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए, देखिए P यहाँ लिखिए छह घंटा और Q भर, ये भरता है, भर सकता है, तो इसको प्लस कर दीजिए, और ये 10 घंटे में खाली कर सकता है, Q जो है ये माइनस कर दीजिए, 10 घंटे में खाली कर सकता है। अब दोनों का LCM ले लेंगे तो LCM आ जाएगा 30, और 6 से भागा देंगे 30 में तो 5 आ जाएगा, और 10 से भागा देंगे 30 में तो 3 आ जाएगा। तो बोल रहा है यदि P और Q दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो ये तो खाली कर रहा था 3 और ये जो है सो भरता है 5, ठीक है, तो कितना बच जाएगा, ये 3 खाली कर दिया, 5 भरा P तो Q 3 खाली कर दिया, तो कितना बचा, तो 2 बचा, ठीक है। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने घंटे में भर जाएगी, तो एक ठो निकाल रहा है और एक ठो भर रहा है, भर रहा है 5 और निकाल रहा है 3, तो बच जा रहा है 2। अब बोल रहा है अब टोटल हमको भरना है 30, तो 30 भरना है और बच रहा है 2, तो 2 से काट दीजिए इसको, तो हमारा 15 आ जाएगा दोस्तों। ये हमारा आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या आया दोस्तों, तो 15 घंटा आया दोस्तों। चलिए चलिए मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गई होगी दोस्तों। Thank you.